नमस्कार दोस्तों, Jassi Tech में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों वीकेंड का वीडियो है और हम बात करेंगे फोर्थ DECEMBER MONDAY के लिए निफ्टी BANKNIFTY किस तरह रह सकता है। हम लोग देखेंगे कि निफ्टी इस समय कहाँ स्थित है, BANKNIFTY कहाँ स्थित है, क्या आगे की इसकी संभावनाएँ हैं। कुछ हम ये भी देखेंगे कि एफ आई आई इसका डेटा क्या कहता है और कोशिश करेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टॉक्स हैं उनमें क्या हो रहा है, क्या हो सकता है, उस पर भी चर्चा करने की, मतलब बेसिकली उनको बाय सेल की सलाह मत लीजिएगा, उसको उसका इम्पैक्ट क्या पड़ सकता है इंडाइसिस पर, वो देखने की कोशिश करेंगे। चलिए सबसे पहले हम चार्ट्स पे चलते हैं और चार्ट पे देखते हैं कि क्या हो रहा है निफ्टी में। अगर निफ्टी में आप देखेंगे तो एक अप ट्रेंड चल रहा है और बहुत शानदार अप ट्रेंड चल रहा है। फ्राइडे को एक गैप अप हुआ और गैप अप के बाद हम लोग ऑल टाइम हाई को क्रॉस किए हैं और 20,291 का हाई लग गया है। तो सबको बहुत बहुत मुबारकबाद है 20,291 की ऑल टाइम हाई की ट्रेजेक्टरी टेस्ट होने के बाद। मुझे उम्मीद है कि अब हर रोज हम नया से नया हाई ही लगाते जाएँ और इन्वेस्टर्स को पैसा बनता जाए। कुछ लोग कहेंगे कि साहब पहले तो यही बता दीजिए कि क्या यहाँ से सेल करना ठीक रहेगा। मैं काफी दिन से कह रहा हूँ कि मार्केट क्या है, ईएमए 9 से बहुत ऊपर है, ईएमए 9 को टच भी नहीं कर रही। देखिए आप, ईएमए 9 से इतना ऊपर है कि ऊपर ही ऊपर जाते जा रही है। तो इसका सिचुएशन का क्या होता है, इसका मतलब ये होता है that the market is buy on any dip. और अब तो मुझे लग रहा है पिछले 4 दिन से तो कोई डिप भी नहीं आ रहा और ऊपर ही ऊपर ऊपर ही ऊपर जाते जा रही है आपकी निफ्टी 50। कुछ भाइयों का अब ये मानना है कि साहब एक बार आरएसआई पे भी देख लेते हैं कि क्या है स्थितियाँ। आरएसआई रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स पर देखते हैं कि क्या स्थितियाँ हैं। आरएसआई पर दोस्तों रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स आरएसआई 14 जो कह रहा है कि निफ्टी ओवरबॉट हो चुकी है, ओवरबॉट हो चुकी है, तो यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क जरूर जरूर बन गया है निफ्टी 50 में। आइए जरा एक बार को देखते हैं कि BANKNIFTY की क्या है स्थितियाँ। जब हम BANKNIFTY की स्थितियाँ देखते हैं तो bank Nifty looks weaker than Nifty, still looks weaker than Nifty. Reason ये है कि निफ्टी ऑल टाइम हाई पार करके नया ऑल टाइम हाई बना रहा है और BANKNIFTY अभी अपने ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे, लगभग लगभग आप ये समझ लीजिए कि 1500-1600 पॉइंट से भी ज्यादा नीचे अभी स्थित है। बट क्या BANKNIFTY भी अपसाइड का मूव दिखा सकता है? आइए जरा देखते हैं कि नाइन डेमा से कहाँ है। देखिए ये भी अपने नाइन डेमा से बहुत ऊपर है और कोई भी डिप मिल रहा है वहां पर बाइंग ही आ रही है। Bank Nifty as well as Nifty both are above their nine DEMAs, which means कि यहां से शॉर्ट करने की गलती तो किसी को नहीं ही करनी चाहिए। आरएसआई पर भी देख लेते हैं कि क्या स्थितियां हैं BANKNIFTY की। जब आरएसआई पर देखते हैं, आरएसआई अभी भी कह रहा है कि अभी भी दमखम बाकी है और अभी भी ओवरबॉट जोन में निफ्ट BANKNIFTY नहीं गया है। हाँ, निफ्टी फिफ्टी ओवरबॉट जोन में चला गया है। कुछ लोग कहेंगे कि क्या सर अगर ओवरबॉट जोन में चला गया है तो क्या वहां से शॉर्ट कर देना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। देखिए जब ओवरबॉट जोन में चली जाती है तो ये नहीं होता कि वहां से शॉर्ट कर दो, वहां पर हो सकता है कि एक दो दिन का कंसोलिडेशन आ जाए, स्ट्रेंथ अभी भी बाकी है, कंसोलिडेशन आ जाए, थोड़ा आरएसआई कम हो जाए, फिर ऊपर को जारी रह सकता है। थोड़ा सा कंसोलिडेशन को कहीं आप गिरावट मत मान लीजिएगा, तो थोड़ा देख सोच के कीजिएगा BANKNIFTY और निफ्टी में काम। अब जरा हम लोग देखेंगे कि विदेशी संस्थागत निवेशक क्या कर रहे हैं, उसके बाद हम आएंगे लेवल्स पर भी। लेकिन विदेशी संस्थागत निवेशकों ने 1 दिसंबर 2023 को क्या किया? 1 दिसंबर 2023 हमारे विदेशी संस्थागत निवेशक नेट बाय में, domestic institutional investors net buy में। दोनों ही भाई कह रहे हैं कि नहीं हमको ऊपर को ही लेके जाना है। लेकिन हैरानगी तब होती है जब ये इतने बड़े दोनों ही नेट बाय में, दोनों इनकी नेट वैल्यूज प्लस में आती है ना, तो ये समझ लीजिए कि अक्सर ऐसा देखा गया है, अक्सर मैं कह रहा हूं ऐसा देखा गया है कि जिस दिन ऐसी वैल्यूज आती हैं उसके अगले सेशन में, अगले दिन में दिक्कत आ जाती है, बहुत भयंकर दिक्कत आने के आसार रहते हैं। इशारा है, बाकी मैं किसी को ये नहीं कह रहा कि क्या करना है, वो तो हम लोग तो सेटअप पर ही काम करते हैं, बट यहाँ पर दिक्कत जरूर नजर आती हुई दिख रही है। अब भाइयों एक चीज और है, अब हम लोग इससे पहले कि लेवल्स पर जाएं, इस डेटा को थोड़ा सा और एक बार को देख लेते हैं, फ्रेगमेंट कर लेते हैं इस डेटा को और देख लेते हैं कि ये डेटा जो है इसके अंदर क्या है, इस डेटा के अंदर क्या छुपा है। तो मैंने एनएसई की वेबसाइट से ही लिया है और आइए देखते हैं कि विदेशी संस्थागत निवेशक करके क्या गए हैं शुक्रवार को। देखिए विदेशी संस्थागत निवेशक की बात करूं तो फ्यूचर इंडेक्स में ये लॉन्ग है, इंडेक्स में लॉन्ग है, यानी कि अच्छा ये सोच रहे हैं कि फ्यूचर में इंडेक्स लॉन्ग करके गए, यानी कि अपसाइड का एक अपमूव दिखता है। स्टॉक फ्यूचर्स में भी ये लॉन्ग है, आप देख सकते हैं डेटा का क्या फर्क है। स्टॉक फ्यूचर्स भी ये बाय ही करके गए हैं, मतलब लॉन्ग ही करके गए हैं। ऑप्शन इंडेक्स कॉल, कॉल भी लॉन्ग करके गए हैं, यानी कि कॉल भी बाय करके गए हुए हैं ऑप्शन का। एफआईआई क्या शॉर्ट भी किया है इन्होंने? जी हाँ, अब यहां देखिए ऑप्शन इंडेक्स को कॉल शॉर्ट किया है।
यानी कि इंडेक्स में इन्होंने हेजिंग की है। अगर कॉल लॉन्ग करके गए उसके अगेंस्ट कुछ कॉल शॉर्ट भी करके गए हैं। यानी कि आप ये देख लीजिए पुट पुट साइड पे भी इन्होंने पुट राइटिंग भी की है, पुट बाय भी की और पुट राइट भी की है। इसका मतलब है सीधा सीधा ये हेज करके यहाँ से सिचुएशन को हेज करके गए हुए हैं। अब स्टॉक में भी अगर बात करेंगे तो ये लॉन्ग ही है, ऑप्शन स्टॉक ऑप्शंस में भी ये लॉन्ग करके गए हैं, कॉल शॉर्ट भी करके गए हैं। अब आप देख लीजिए ऑप्शन में स्टॉक में कॉल शॉर्ट, बेसिकली इनका मतलब यही है कि एक मिनट देखिए, कॉल लॉन्ग बिल्कुल अठारह लाख एक लाख बयासी हजार दो सौ अट्ठावन, देखिए कॉल शॉर्ट करके गए हैं स्टॉक ऑप्शंस में, यानी कि इनको कहीं ना कहीं लग रहा है कि कुछ भी यहाँ से हो सकता है, दिक्कत आ सकती है, वो ये कह रहे हैं। बाकी डेटा शुरुआत में इंडेक्स का लॉन्ग है, लेकिन स्टॉक्स में ये थोड़े शॉर्ट गए हैं। अल्टीमेटली अगर लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट्स और शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स का डिफरेंस देखें तो कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है, बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है। इसका मतलब क्या है, एफ I I hedge करके ही सिचुएशन को गए हैं उन्होंने। अब देखिए एफ I I की पोजीशन हेज हुई है, वो भी किस दिन, शुक्रवार को। तो ये कुछ सोच समझ के ही हेज करके जाते हैं। रीजन क्या होता है पता नहीं होता, सैटरडे संडे वीकेंड पर क्या खबर आ जाए। दोस्तों बात कर लेते हैं क्लाइंट्स की। क्लाइंट्स फ्यूचर इंडेक्स शॉर्ट, देखिए बिल्कुल विदेशी संस्थागत निवेशकों के अगेंस्ट में है। Future stock short, call long करके गए हैं। देखिए क्लाइंट्स भी जो हैं वो भी कॉल को लॉन्ग करके गए हैं। जब वो कॉल लॉन्ग करके जाने लग जाएं तो फिर यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है दोस्तों। पुट लॉन्ग, पुट लॉन्ग भी है, लेकिन पुट लॉन्ग के पुट शॉर्ट और पुट लॉन्ग लगभग लगभग कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा है। इवन मतलब ये देख लीजिए, इनका भी कोई डेटा ऐसा, ऐसा नहीं है कि कुछ कहा जा सके। क्लाइंट्स का कोई ऐसा डेटा खास नहीं है। डीआईआईज क्या करके गए हैं आइए जरा देखते हैं। हालांकि डीआईआईज के डेटा से कोई फर्क ज्यादा पड़ेगा नहीं, लेकिन डीआईआई स्टॉक फ्यूचर्स शॉर्ट हैं, पुट लॉन्ग करके गए यानी कि पुट बाय करके गए हैं। डीआईआई पुट बाय करके गए हैं, हालांकि सिर्फ पांच हजार छह सौ छप्पन कोई ज्यादा बड़ी चीज है नहीं, कोई ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट्स है नहीं। तो मुझे ये लगता है कि अभी भी भाई एक अपसाइड तो बाकी है, कोई डिप आएगा तो यहां से, तो इससे तो यही लगता है कि कोई डिप आएगा तो वो बाइंग ही हो जाएगी। अब जरा एक बार को देख लेते हैं कि क्या कहते हैं हमारे, सिंपली सीधे सीधे ये देखते हैं कि क्या कहता है विदेशी संस्थागत निवेशकों के बाद हम देखते हैं कि ऑप्शन चेन क्या कहती है, उसके बाद ऑप्शन चेन के बाद हम लोग चलेंगे सीधा निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट्स पे।
वहाँ पर देखेंगे लेवल्स। देखिए, अगर ऑप्शन चेन की बात करें तो 20,267 पर क्लोजिंग हुई है, तो कुछ लोगों को लगेगा क्या बीस तीन सौ एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। जी नहीं, बीस तीन सौ कोई बहुत बड़ा रेजिस्टेंस नहीं है दोस्तों। अब सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग कहाँ है? बीस चार सौ पे। 20,400 हमारे लिए कॉल राइटर्स का जोन है। बीस चार सौ, twenty thousand four hundred is the zone for call writers. बीस चार सौ से पहले कहीं पर भी कोई ऐसी कॉल राइटिंग हो, कहीं पर भी कोई बहुत बड़ा रेजिस्टेंस हो, मुझे तो कम से कम नहीं नजर आ रहा। तो बीस चार सौ कॉल राइटर्स का जोन है और वहीं क्या पुट राइटिंग कहीं है? पुट राइटर्स का बीस तीन सौ, बीस दो सौ, बीस एक सौ कहीं पर भी पुट राइटिंग इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं है जिससे कह सकें कि अगर नीचे को जाता है तो कहीं कोई रुकावट हो। जी नहीं, सीधा सीधा बीस चार सौ अपसाइड पे और बीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड का जो है सबसे ज्यादा ओआई देखिए आप कहाँ खड़ा है, ट्वेंटी थाउजेंड पे ओआई सबसे ज्यादा है। तो बीस हजार आपके लिए पुट राइटर्स का जोन है, यानी कि अगर बीस दो सौ सड़सठ, two twenty zero two six seven जहां क्लोज हुआ है, इससे नीचे अगर आए हम और सपोर्ट ढूंढने की कोशिश की तो कहीं पर भी बीस दो सौ बीस एक सौ पे सपोर्ट नहीं मिलेगा और बीस हजार तक का कोई सपोर्ट बड़ा दिख नहीं रहा, कम से कम ऑप्शन चेन में तो यही दिख रहा है। Down side twenty thousand, upside twenty thousand four hundred. अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। जब बैंक निफ्टी की बात करते हैं दोस्तों तो बैंक निफ्टी की हमारी क्लोजिंग हुई है forty four eight hundred fourteen पर, forty four eight hundred fourteen. अब यहां पर सवाल पैदा होता है कि क्या पैंतालीस हजार पर कॉल राइटिंग है? जी हाँ, फोर्टी फाइव थाउजेंड पर कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस को और स्ट्रांग कर लिया है, ताकत आ गई है। Ninety six thousand four hundred thirty four नए कॉन्ट्रैक्ट्स फ्राइडे को लिखे हैं उन्होंने, यानी कि पैंतालीस हजार एक स्ट्रॉन्ग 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 रेजिस्टेंस रह सकता है। और फोर्टी फाइव थाउजेंड रेजिस्टेंस है मेन, और नीचे की साइड पे अगर हम चलेंगे तो आपको पता चलेगा, देखिए अभी फोर्टी फोर एट हंड्रेड पर भी कॉल राइटर्स हैं, फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड पर भी कॉल राइटर्स हैं और नए कॉन्ट्रैक्ट्स लिख रहे हैं forty four eight hundred nine hundred पर। और फोर्टी फाइव थाउजेंड पर कॉल राइटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है ही। अब बात कर लेते हैं हम जरा डाउन साइड पे, पुट साइड की बात कर लेते हैं तो forty four five hundred, forty four eight hundred पर पुट राइटिंग जरूर बैठ रही है। अगर फोर्टी फोर एट हंड्रेड टूटता है, याद रखिएगा फोर्टी फोर एट हंड्रेड अगर टूटा तो फिर नीचे फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड तक कहीं पर भी पुट राइटर्स नहीं है, तो सीधा सीधा यहां पर भी यही नजर आ रहा है, पैंतालीस हजार पे रेजिस्टेंस है और चवालीस पांच सौ पर ही जाकर आपको सपोर्ट मिलने के आसार नजर आते हैं।
अब दोस्तों हम चलेंगे निफ्टी 50 और बैंक निफ्टी के चार्ट पे। सबसे पहले बैंक निफ्टी का चार्ट देखते हैं और इसको हम लोग लेके चलेंगे वन आवर के चार्ट पे और कोशिश करेंगे कि क्या है हमारे लेवल्स। आइए लेवल्स को देखते हैं। देखिए दोस्तों, हालाँकि 44951 हाई है, बट अभी अभी हमने देखा है कि 45,000 पे बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो जब तक हम पैंतालीस हजार पंद्रह, पैंतालीस हजार बीस ना क्रॉस करें, तब तक हमको बाय साइड में आने के बारे में सोचना थोड़ा दिक्कत भरा सबब हो सकता है। तो 45,000 के ऊपर ही हम लोग बाय में आएँगे for a possible target of 45,111, 112, और अगर वो भी पार किया तो 45,219, 220 तक के अपसाइड पे लेवल्स आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों 44,800, जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमारे हमने बताया कि 44,800 एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी नजर आता है, उसके नीचे हो सकता है कि 44,700 एक सपोर्ट दे जाए, क्योंकि मुझे ये लगता है कि चार्ट पे तो 44,700 एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लग रहा है, बट अगर 44,696 टूटा, 44,700 के नीचे जाता है, 696 टूटता है, तो हम 44,590 और 44,490, 590 नहीं, फिर हम 44,500 के नीचे या 44,500 या 44,470 तक के लेवल्स को भी देख पाएँगे। अब क्या निफ्टी में भी ऐसा कुछ नजर आता है? निफ्टी में ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि बीस चार सौ पे सबसे बड़ा रेजिस्टेंस है और बीस हजार पे है कॉल अप, बीस हजार पे पुट राइटर्स का जोन। ऐसा ही कुछ लेवल्स पर भी नजर आता हुआ दिखता है। 20,291 के ऊपर अगर मार्केट चलनी स्टार्ट होती है तो हमको 20,337 मिलता है, उसके बाद 20,360, 361 मिलता है और उसके बाद मिलता है 20,387। वही बात है कि 20,400 बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और शायद कॉल राइटर्स उससे ऊपर इतनी जल्दी तो नहीं जाने देंगे। डाउन साइड की बात करते हैं, बीस एक सौ तिरासी, twenty thousand one eighty three, twenty thousand one eighty three अगर टूटता है, 20,183 क्या है, फ्राइडे का लो है, अगर ये टूटा तो 20,120, 124 के आसपास को एक सपोर्ट ले सकता है। चार्ट पे तो यही बताया जा रहा है, चार्ट पे कैंडल्स तो यही बोल रही हैं, लेकिन अगर उससे भी नीचे गया तो 20,060, 20,062 तक आ सकता है और उसके बाद स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपको मालूम ही है 20,000 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है। ध्यान रखिएगा हम ऑल टाइम हाई पर हैं, ध्यान रखिएगा कि ना सिर्फ हम ऑल टाइम हाई पर है बल्कि दोनों एफ I Is और डी I Is दबा के बाइंग करके हैं, नेट बाय में है दोनों फ्राइडे को। तो अब मंडे को कुछ भी हो सकता है, मंडे को दिक्कत आ सकती है, बहुत लोगों को दिक्कत आएगी, कहीं ऊपर का ही मत सोचते रहिएगा। निफ्टी ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में है, बैंक निफ्टी अभी भी ओवरबॉट जोन में नहीं है, लेकिन बैंक निफ्टी पे इमीडिएट रेजिस्टेंस कहाँ पे है, लगभग लगभग 180 185 पॉइंट पे, जो कि 45,000 पे बना हुआ है। उम्मीद यही करता हूं कि आपने ऑलरेडी लाइक किया होगा, पसंद आया होगा वीडियो तो लाइक किया होगा, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर पसंद आया है तो शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को, आप ही का चैनल है, तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा and have a great weekend. Good luck for Monday. Bye bye.